Section 30 of IPC denotes valuable security जिसमें कहा गया है कि the word valuable security denotes a document which is or purport to be a document whereby any legal right is created, extended, transferred, restricted, extinguished or released, or whereby any person acknowledges that he lies under legal liability or has not a certain legal right. ठीक है, तो Valuable Security में दो चीज होना चाहिए। पहले तो ये एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए, या फिर ऐसा कोई चीज है जो कि purport to be a document, मतलब कि डॉक्यूमेंट के को डॉक्यूमेंट तरह डॉक्यूमेंट के जैसा ही कुछ और चीज होना चाहिए। ठीक है, तो ये होना चाहिए। और दूसरा चीज क्या है कि इसमें और इस डॉक्यूमेंट के ऐसे जो चीज है जो कि डॉक्यूमेंट की तरह ही है, उसके उस द्वारा कोई लीगल राइट क्रिएटेड हुआ हो, या फिर वो कोई लीगल राइट एक्सटेंडेड हुआ हो, या फिर ट्रांसफर हुआ हो, रेस्ट्रिक्टेड हुआ हो, या फिर एक्सटिंग्विश और रिलीज हुआ हो। ठीक है, तो इस सब का मतलब क्या है? लीगल राइट क्रिएटेड का मतलब सपोज आपने किसी ने आ, किसी को आपने एक अपना घर बेच दिया, ठीक है, तो आपने क्या किया, एक डॉक्यूमेंट क्रिएट किया जिसमें लिख दिया कि अब से एक घर आपका नहीं रहा, आपने उसको एक सर्टेन पैसे के बदले में इस घर का आपने उसके उसका ओनरशिप दे दिया। ठीक है, अब इस घर का ओनर वो हो गया। तो इसमें क्या हुआ, उसको एक राइट क्रिएटेड हो गया। ठीक है, एक्सटेंडेड क्या हुआ, मतलब सपोज आपने एक घर मकान को किराए पे दिया है डॉक्यूमेंट करके, ठीक है, जिसमें लिख के तीन साल के लिए रहेगा, तो तीन साल कंप्लीट होने के बाद आपने क्या किया, उसका और दो साल बढ़ा दिया। ठीक है, कि ठीक है नेक्स्ट दो साल भी आप इसे इसी घर पे ही किराए पे रहोगे, तो वो हो गया लीगल राइट का एक्सटेंड। वैसा ही लीगल राइट का ट्रांसफर, भाई वो घरों का ओनरशिप एक, एक जन से अलग जन के पास ट्रांसफर हो गया। रिस्ट्रिक्टेड क्या हुआ, सपोज आपने आ, को एक, एक मछली, आप मछली पकड़ते हैं एक तालाब में, तो एक, एक सर्टेन डॉक्यूमेंट पास हो गया, ठीक है, तो उस जो ओनर है उसने किया कि सुबह छह बजे से शाम पाँच बजे तक ही मछली पकड़ सकते हैं, उसके बाद कोई मछली नहीं पकड़ सकते। तो आपने क्या हुआ, एक रिस्ट्रिक्शन लागू हो गया। ठीक है, तो ये सारे जो चीज है ये वो, वो, वो जो डॉक्यूमेंट के द्वारा है, फिर जो ऐसा कोई चीज जो डॉक्यूमेंट के तरह ही होगा और ये सारे चीज को इम्प्लीफाई करेगा, वो Valuable Security से माना जाएगा। और भी कुछ चीज है कह दिया है कि और whereby any person acknowledges that he lies under legal liability, मतलब और जो है कि डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट के तरह कोई चीज के जहाँ पर कि ये लिखा हुआ होगा कि कोई सर्टेन पर्सन के पास कि एक लीगल लाइबिलिटी है और has no certain legal right, या फिर कोई सर्टेन लीगल राइट्स नहीं है, ठीक है, तो उस उस तरफ से भी उस डॉक्यूमेंट को भी Valuable Security माना जाएगा। कि सपोज किसी के पास आ, आपने उधार लिया, तो क्या हुआ, आपने आपने बीस हजार रुपया लिया है सपोज उधार, तो उसने एक डॉक्यूमेंट बनाया जिसमें लिखा हुआ है कि हाँ आपने उधार लिया है और आपको ये उधार उसको लौटाना पड़ेगा। तो उस डॉक्यूमेंट पे जो ये लिखा हुआ है आपने स्वीकार किया कि हाँ ये बीस हजार रुपये का लीगल लाइबिलिटी आपके पास है, तो तब वो डॉक्यूमेंट Valuable Security बन जाएगा। सपोज सर्टेन लीगल राइट्स की तरफ, तरफ भी है कि आपके पास कोई लीगल राइट्स था, आपने लिख के दिया, ठीक है, कि मैंने आज, आज से ये घर मेरा नहीं है, तो आपने घर का ओनरशिप जो राइट्स है आपके पास उसको आपको मना कर दिया, चाहे आपने उसको कैंसिल किया, ठीक है, तो तब वो डॉक्यूमेंट बन जाएगा।